नमस्कार। सुबह की नई ऊर्जा और तरोताजगी के साथ डीडी बिहार का morning live show Bihar Bihan, और आज के इस अंक को लेकर मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी host Niharika. Wonderful morning to all my lovely viewers. आज कार्यक्रम की शुरुआत करूंगी कुछ पंक्तियों के साथ और मैं आपसे कहूंगी, कुछ पाने के लिए ये हमने कैसी कीमत चुकाई है, अपनी सांसों को खुद हमने ये कैसी हवा दिलाई है। अपने आसपास नज़र डालिए तो जो हमारा पर्यावरण है वो कुछ ऐसा होता चला गया है कि जब भी हम पर्यावरण शब्द का जिक्र करते हैं तो प्रदूषण खुद ब खुद शामिल हो जाता है। चारों ओर वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, जल प्रदूषण, मानो पूरा पर्यावरण इन सब की गिरफ्त में आ चुका है। और सच पूछिए तो विकास के साथ प्रकृति का दोहन करता हुआ मानव यानी आप और हम इन सभी के लिए ज़िम्मेदार हैं, सोचने की ज़रूरत है। और आज इस कार्यक्रम में इस महत्वपूर्ण मुद्दे पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ हैं हमारे विशेष मेहमान रहेंगे। हम बात करेंगे बिहार प्रदूषण बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के मेंबर सेक्रेटरी से, जो एक आईएफएस ऑफिसर हैं। कि आज हमने आमंत्रित किया है बिहार प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के member secretary Shri S Chandrashekhar ji को। आपको बता दूं कि आप 2003 के बैच के आईएफएस ऑफिसर हैं। तो चलिए आज हमारे साथ स्वागत करिए हमारे विशेष मेहमान श्री एस चंद्रशेखर सर का। सर अभिनंदन, स्वागत आपका कार्यक्रम में।
नमस्ते।
सर शुरुआत करूंगी आज के दिन की विशेषता से मैं बात करना चाहूँगी, क्योंकि आप इंडियन फॉरेस्ट सर्विस से जुड़े हुए हैं। आज हम मनाते हैं विश्व रेंजर्स दिवस, क्या कहना चाहेंगे?
वर्ल्ड रेंजर्स डे है मैम, इसको वर्ष 2007 से इंटरनेशनल रेंजर्स फेडरेशन है, उसके तहत डिफरेंट कंट्रीज़ में जो है इसका आयोजन की जाती है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
इस दे, इस आज के इस दिवस का मुख्य उद्देश्य है कि जो है जो वाइल्ड लाइफ से और वाइल्ड लाइफ के नेचुरल रिसोर्सेस रिलेटेड जो भी नेचुरल रिसोर्सेस का जो प्रबंधन करते हैं उन पदाधिकारियों या कर्मचारियों का जो भी उनका लाइन ऑफ ड्यूटी में उनका डेथ हो जाती है उसको स्मरण करना है और उनको प्रोत्साहित करने के लिए ये दिवस होती है और इन लोगों का वेलफेयर के बारे में जो है वो अवेयरनेस जनरेट की जाती है।
जी जी। हम्म। जी। जी। हम्म। जी।
जी मैम।
तो पूरी तरीके से उन उन्होंने वन्य रक्ष संपदा की रक्षा के लिए जो कार्य किया है उसे याद करना, उनका स्मरण करना और उनके वेलफेयर के लिए कार्य करना, ये मुख्य उद्देश्य है आज के दिन को मनाने का।
हाँ जी।
विश्व स्तर पर आज मनाते हैं। मैं बात करूंगी आपके आईएफएस सर्विस को ज्वाइन करने की। होता कुछ यूँ है कि जब हम अपनी पढ़ाई कर रहे होते हैं तो फिर आ, अपने करियर के लिए हम कुछ ऑप्शंस लेकर चलते हैं, मुझे ये बनना है। एक छोटे बच्चे से भी पूछा जाए क्या बनना है तो उसके पास कुछ बातें होती हैं। आपसे जानना चाहूँगी कैसे चयन किया इस सर्विस में को ज्वाइन करने का?
मैम, मैं एक तरह का बाई बर्थ ही मेरा वो फॉरेस्ट्री से रिलेटेड है।
जी।
मेरा गांव के बगल में जंगल है।
अच्छा सर।
बचपन से ही हमको जंगल में काम करने का, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, जंगल को बचाना, इसका इच्छा थी।
हम्म।
तो इसलिए मैं कॉलेजेस, कॉलेज में भी जब मैं ज्वाइन किया था, बीएससी फॉरेस्ट्री किया हूँ, forest college and research institute, और मास्टर्स भी किया हूँ फॉरेस्ट्री में, उसी college, forest college and research institute, Tamil Nadu agriculture university में।
जी जी जी। बिल्कुल sir. हम्म। जी जी।
उसमें एमएससी करते वक्त ही हमको सर्विस मिल गया था। तो हमको, मेरा एम ही था कि हमको फॉरेस्ट ऑफिसर ही बनना।
अच्छा सर।
मैं कोई और एग्ज़ाम नहीं दिया हूँ, सिर्फ इसी के लिए तैयारी किया था।
जी जी।
मैं 2003 में चयनित हुआ था यूपीएससी में, बिहार कैडर मिला है।
हम्म। अच्छा जी।
2005 से मैं लगातार बिहार में।
बिहार में कार्य कर रहे हैं।
हाँ जी, कार्य।
और आपने कहा कि शुरू से ही आपने ये सोच लिया था कि मुझे जब भी कार्य करना है मुझे फॉरेस्ट के लिए काम करना है और जो जीवन है, जंगल का जो जीवन है, उसे संरक्षित करना है, और आप बाकायदा ये काम कर रहे हैं।
हाँ जी।
किन किन विभिन्न पदों पर आपने कार्य किया अभी वर्तमान पद पर काम करने से पूर्व?
मैम, मेरा शुरू हुआ था आ, सबसे पहले वाल्मीकि टाइगर रिजर्व पश्चिमी चंपारण जिला में है।
जी। हम्म हम्म।
वहाँ मैं as a probationer on job training के लिए ज्वाइन किया।
जी।
वहाँ से प्रशिक्षु पदाधिकारी के रूप में रहा, वन प्रमंडल पदाधिकारी के रूप में रहा, वहाँ का क्षेत्र निदेशक के रूप में भी रहा।
हम्म।
कुल साढ़े सात साल का मेरा सेवा काल वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में रहा है, जो आज बहुत सफलतापूर्वक वो अभी चौवन टाइगर्स का कल ही रिपोर्ट रिलीज़ हुआ है, तो उसका चौवन टाइगर्स हो गया है।
अच्छा सर।
आठ टाइगर से शुरू हुआ, वो वहाँ शुरू हुआ था। उसके बाद दो साल रोहतास वन प्रमंडल में वहाँ हमने कार्य किया था, जहाँ वो जो है अवैध खनन वगैरह का रोकथाम पर वो मेरा सक्रिय भूमिका रही है।
आपने काम किया। हम्म। हम्म। जी जी।
और उसके बाद मैम निदेशक संजय गांधी जैविक उद्यान जो यहाँ का पटना जू के नाम से प्रसिद्ध है, उसमें तीन साल मैं निदेशक के रूप में कार्य किया था।
हम्म। जी।
उसके बाद प्रदूषण नियंत्रण परिषद में एक साल शुरू में 2016-17 में भी किया हूँ, ये मेरा सेकेंड स्टिंट है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
उसके बाद करीब पंद्रह महीना हमने कंसर्व वन संरक्षक गया वन वन अंचल में भी हमने कार्य किया था मैम। वहाँ वो प्योरली फॉरेस्ट का बचाने का, वो फॉरेस्ट को विकसित करने का वो कार्य भूमिका वो निभा रहा था।
अच्छा अच्छा। हम्म। जी।
उसके बाद फिर पुनः हमको सरकार का आदेश हुआ कि बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद में सदस्य सचिव के रूप में ये सेकंड टर्म फिर से पोस्टिंग है।
कार्य करना।
ये भी करीब करीब मेरा तीन वर्ष हो चुका है।
जी जी जी। तो इस तरीके से मैं ये समझ सकती हूँ कि बहुत सारे अनुभवों के साथ आप वर्तमान समय में यहाँ कार्य कर रहे हैं मेंबर सेक्रेटरी के तौर पर बिहार प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड में। यहाँ सर क्या जिम्मेदारियाँ हैं और किस तरीके से ये बोर्ड कार्य कर रहा है?
मैम, मेरा जिम्मेदारियां का निर्धारण बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद के परिषद मंडल द्वारा निर्धारित की जाती है।
जी जी।
जो परिषद का दायित्व है उसका हम निर्वहन करने का, वो उसको क्रियान्वित करने का कार्य दायित्व होते हैं सदस्य सचिव का।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो परिषद का दायित्व में मुख्यतः मैम वो प्रदूषण का नियंत्रण करना और वो जो है उसका प्रदूषण का अनुश्रवण करना, उसके तहत जो है वो हम लोग उद्योगों को वो, वो अनुश्रवण करते हैं।
बिल्कुल सर। हम्म। अच्छा।
जन जागृति करना, प्रदूषण को कम करने के कैसे हो सकते हैं, जनता की वो लोगों का वो भूमिका कैसे हो सकते हैं पर्यावरण के संरक्षण में, उसकी होती है।
जी, जी, जी। हम्म।
और उसका हम लोग रिसर्च का भी वो काम करते हैं, अनुसंधान का भी एक मुख्य उद्देश्य होती है।
हम्म, हम्म। यानी ये देखना कि अगर पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है तो उसके कारण क्या हैं, फिर उसकी रोकथाम के लिए एक्शन प्लान बनाना और साथ ही ये भी देखना कि वो प्लान किस तरीके से काम कर रहा है, लोगों को अवेयर करना, इस क्षेत्र में काम कर रहा है ये।
होते हैं।
हम्म।
इसमें करीब सात राज्यों के होते हुए गंगा जी का गुजर रही है। उसका जल प्रदूषण एक बहुत बड़ा समस्या है, क्योंकि यहाँ पॉपुलेशन का डेंसिटी बहुत ज़्यादा है।
जी।
इंडो गैंजेटिक प्लेन्स में लोकेटेड है ये पूरा एरिया और इसका फूड प्रोडक्शन भी काफ़ी इंटेंसिव फूड प्रोडक्शन होते हैं, तो इसमें बहुत सारे फर्टिलाइज़र का भी यूज़ होती है।
बिल्कुल सर। हम्म।
कई सारे इंडस्ट्रीज़ भी है यहाँ, उसमें से भी जो है बहुत दूषित जल निकलती है।
हम्म।
इंडस्ट्रीज़ के अलावे जो है हम लोग का डोमेस्टिक सीवेज जो है वो उसका भी जो है निस्सारण इसी में पानी में की जा रही है।
हम्म। जी, जी।
अब नमामि गंगे के स्कीम के तहत मैम वो उसका कई सारे सरकार का कदम, सकारात्मक कदम की जा रही है, जिसमें sewage treatment plant, common effluent treatment plant, इस तरह की वो चालू तैयार करके उसको संचालित की जाती है, जिसके तहत वो जो प्रदूषित पानी को प्रोसेस करके उसको शुद्ध करके तब उसके उपरांत ही वो नदी में छोड़ी जाती है।
अच्छा। हम्म। अच्छा सर।
गंगा में जल प्रदूषण काफ़ी गंभीर समस्या है। उसमें बिहार के अंदर जब गंगा प्रवेश करती है उस समय प्रदूषण का स्तर ज़्यादा रहते हैं, जब बाहर निकलती है उसमें प्रदूषण का स्तर कम रहती है।
जी। हम्म।
उसका मुख्य कारण है हमको उत्तर बिहार में हिमालय के तरफ से जो भी नदियां आते हैं उसमें ताज़ा और शुद्ध पानी, स्वच्छ पानी उसमें आके मिलते हैं, जिसके चलते भी कम होने का एक वजह है।
जी, जी। स्वच्छ पानी होता है। हम्म। जी बिल्कुल।
हम लोग का पानी का गुणवत्ता के लिए एक मानक तैयार एक तैयार किया रहता है, उसका तय किया हुआ है, अधिसूचित किया हुआ है पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा।
हम्म, हम्म। जी।
उसके तहत मैम हम लोग का सभी उसका मानकों का फुलफिल करते हैं, केवल एक मानक को छोड़ के, जो T C F C bacterial load जो होते हैं वो हम लोग बिहार में उसको वो फुलफिल नहीं कर पाते हैं।
अच्छा सर। हम्म।
अदरवाइज हम लोग का रेस्ट सब क्राइटेरिया को फुलफिल सक्सेसफुली कर पाते हैं।
जी।
टीसीएफसी लोड जो टोटल कोलीफॉर्म फीकल कोलीफॉर्म जो बोलते हैं उसको बिना मतलब ट्रीटमेंट के घरेलू बहिष्राव का निसारण जो सीधे नदी में हो जाते हैं वो एक मुख्य कारण है।
अच्छा।
जिसे उसके लिए ही वो भारत सरकार का नमामि गंगे कार्यक्रम के तहत एनएमसीजी द्वारा national mission for clean Ganga द्वारा एक मिशन मोड में गंगा के किनारे किनारे और गंगा के सहाय नदी को, नदी के किनारे जितना भी शहर है वो सभी शहरों में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट वो लगाई जा रही है।
हम्म। जी, जी। जी। अच्छा।
हाँ जी मैम,
तो इस तरीके से कोशिश ये की जाती है कि जो गंगा में पानी जाए वो स्वच्छ जल जाए और उसमें जो भी प्रदूषण है उसे हम पहले ही रोक करके हटा लें। और भी कई ऐसे कार्यक्रम हैं जिस पर आज कार्यक्रम में बातें करेंगे। बहुत सारी जानकारियां हैं हमारे पास। बने रहिएगा Bihar Bihan के साथ। बस एक छोटा सा अंतराल, जल्द लौटते हैं। पुनः स्वागत आप सभी दर्शकों का। मैं बताते चलूं कि आज हम बातचीत कर रहे हैं बिहार पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के member secretary Shri S Chandrashekhar sir से। अ, सर, हम बातें कर रहे थे अ, जल प्रदूषण के बारे में और आपने नमामि गंगे के तहत जो परियोजनाएं चल रही हैं उसके बारे में बताया। कभी-कभी कई इंडस्ट्रीज़ ऐसी होती हैं और एक मुख्य स्रोत है अगर मैं कहूँ जल को प्रदूषित करने के लिए कि अगर उनके जो वेस्ट पदार्थ हैं, जो प्रदूषित जो पदार्थ हैं वो जल में प्रवाहित कर दिए जाते हैं। कैसे कंट्रोल करते हैं, कैसे नज़र रखते हैं अगर कोई इंडस्ट्री इस का पालन नहीं कर रही है?
बिल्कुल सही क्वेश्चन आपने पूछा है मैम।
प्रक्रिया क्या है? जी।
इंडस्ट्रीज़ का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है वाटर पोल्यूशन में।
बिल्कुल सर। हम्म।
हम लोग के यहाँ करीब करीब पचहत्तर ग्रासली पोल्यूटिंग इंडस्ट्रीज आइडेंटिफाइड है, जो सबसे ज़्यादा उनका पोल्यूटेड वाटर्स निकलते हैं।
अच्छा सर।
तो उसको हम लोग मैंडेटरी किया हुआ है, एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट लगना है और उसका ट्रीटेड वाटर जब निकलते हैं उस वाटर का रियल टाइम मॉनिटरिंग के लिए एक प्रोब डाल के उसको सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड और स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के सर्वर से वो लिंक्ड रहते हैं।
जी।
वो पब्लिक डोमेन में भी पब्लिक को भी देखने को रहती है।
हम्म।
एक ये है।
अच्छा सर।
दूसरा, हम लोग गंगा में पंद्रह दिन में एक बार हम लोग जो है करीब करीब हम लोग चौंतीस जगह पे लोकेशन पर वाटर सैंपलिंग कलेक्ट करते हैं पंद्रह दिन में एक बार।
हम्म। अच्छा सर। जी।
उसके सहाय नदी में महीना में एक बार लेते हैं, उसमें करीब करीब बहत्तर लोकेशन पर हम लोग लेते हैं।
जी सर।
इसका पानी का नमूना संग्रहण करके उसमें अपना प्रयोगशाला में उसको हम लोग जांच करते हैं। उससे कौन पॉइंट में ज़्यादा आते हैं उस पॉइंट से फिर हम लोग शुरू करते हैं इसका सोर्स कहाँ है करके फर्दर सैंपलिंग करके नज़दीक पहुँचते हैं, तब वहाँ का उस इंडस्ट्री को हम लोग बंद करने का आदेश भी दिया जाता है।
हम्म। अच्छा। लोकेट करते हैं।
इस तरह का कई इंडस्ट्रीज़ का बंद करने का आदेश भी दिया हुआ है।
अच्छा सर। हम्म। तो पूरी तरह से जागरूकता के साथ काम करते हैं। आप देखते हैं कि अगर इस क्षेत्र में जो जल है वो प्रदूषित हो रहा है, कारण तक पहुंचते हैं और अगर किसी इंडस्ट्री को आपने लोकेट किया तो बाकायदा उसके क्लोज़र का भी प्रावधान है।
जी। कुछ इंडस्ट्रीज़ में है मैम ज़ीरो लिक्विड डिस्चार्ज करके हैं, वहाँ जो है close circuit TV, CCTV cameras लगा के वो हम लोग का server central pollution control board का सर्वर में भी लिंक्ड रहता है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
इन इसके अलावे सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड उनके स्तर से एक third party Muzaffarpur institute of technology ये सब दोनों संस्था को चयन करके सरप्राइज इंस्पेक्शन कराती है, जिसमें हम लोगों को लिया जाता है पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के किसी भी ऑफिसर को, लेकिन उनको हमारे ऑफिसर को डेट टाइम कौन यूनिट मालूम नहीं रहता है, सीधे लेके जाते हैं यूनिट पर, वो प्रोफेसर उसमें रहते हैं एक्सपीरियंस्ड।
हम्म। जी, जी। हम्म। नहीं पता होता, हाँ। जी, जी। जी, जी। और सरप्राइज चेकिंग करते हैं कि क्या सही में फॉलो हो रहा है नहीं।
ये साल भर का एक बार सभी यूनिट्स का हम लोग थरोली चेकअप करते हैं, उसमें थोड़ा सा भी अगर वायलेशन होते हैं उनको हम लोग एक मौका देते हैं पंद्रह दिन का उसको ठीक करने का, उसके बाद फॉलोअप चेकअप होता है, उसके बाद भी नहीं करते हैं तो सीधे बंद हो जाता है।
हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल सर। जी, जी। अ, जब हमने नमामि गंगे का जिक्र किया है तो ऊर्जा गंगा ये भी एक योजना है जिसके तहत आप काम कर रहे हैं। क्या मुख्य उद्देश्य है और किस तरीके से इसमें कार्य हो रहा है?
मैम, ये भारत सरकार का बहुत ही एक प्रसिद्ध, एक बहुत महत्वपूर्ण एक योजना है ऊर्जा गंगा योजना, जिसके तहत वो पाइप्ड नेचुरल गैस का सप्लाई होती है।
जी। हम्म। जी सर।
बिहार के अंदर सभी अभी सभी जिलाओं में यह पाइपलाइन का काम चल रही है, लेकिन यह काम शुरू हुआ था 2018 में, माननीय प्रधानमंत्री महोदय द्वारा उस समय उद्घाटन किया गया था बनारस से।
बिल्कुल सर।
ये पाइपलाइन बनारस से गया, गया से बरौनी और बर, इधर एक लाइन पटना की तरफ शुरू में आया था।
जी। जी।
अब होके यहाँ ओएनजीसी है, पटना जिला का जिम्मा देखते हैं, उनको जिम्मा में है, और थिंक गैस है बेगूसराय का देखते हैं, और 24 जिले हैं जिसमें शुरू में आईओसीएल देखा जा रहा था सिर्फ 24 जिले में, अब ओके रेस्ट सभी जिलों में भी आईओसीएल का द्वारा किया जा रहा है, जिसके तहत पीएनजी आते हैं, उसके बाद उसको सीएनजी में कन्वर्ट करके domestic sector, commercial sector, industries और व्हीकल्स के लिए भी जो है सीएनजी स्टेशन के माध्यम से वो सप्लाई की जा रही है।
अच्छा सर। हम्म। जी। हम्म। जी, जी, जी।
इसके
तो ये जो, जो पूरा, जो ये योजना है उसका मुख्य ये कि सीएनजी को जहाँ-जहाँ ज़रूरत है वहाँ-वहाँ पहुँचाया जा सके और बाकायदा ये काम चल रहा है। मुझे ये
करीब करीब पंद्रह हज़ार डोमेस्टिक कनेक्शंस चार्जिंग हो चुका है ओएनजीसी द्वारा, क्योंकि उसका भी हम लोग समय समय पर उसका अनुश्रवण करते हैं।
जी, शुरुआत हो चुकी है इसकी। हम्म। जी।
और दो वर्ष पहले एक भी यहाँ सीएनजी स्टेशन नहीं था, अब करीब करीब बाईस सीएनजी स्टेशन ऑपरेशनल है और उसका कैपेसिटी भी करीब करीब जो है sixty five thousand kilograms per day के हिसाब से वो चल रहे हैं।
हम्म।
तो ये काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस है।
जी।
इससे क्या होगा, वायु प्रदूषण में काफ़ी कमी दिख रही है, क्योंकि डोमेस्टिक सेक्टर हम लोग का पूरा वायु प्रदूषण का पूरा अनुपात देखा जाता है, डोमेस्टिक सेक्टर का करीब करीब चालीस परसेंट के आसपास का आ रही है।
बिल्कुल सर। हम्म, हम्म, हम्म।
तो उसका डोमेस्टिक सेक्टर का जब सीएनजी सीएनजी अगर मिल जाएंगे, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, तो उसमें तो काफ़ी हद तक एयर पोल्यूशन कम होने का है।
जी। जी, जी।
कुछ इंडस्ट्रीज भी जो है सीएनजी यूज करने अभी शुरू कर दिया है कोयले के जगह पर। कोयले ज़्यादा वो जो है प्रदूषण करता है, कोई भी जीवाश्म ईंधन ज़्यादा प्रदूषणकारी होते हैं, हम जानते हैं।
जी सर। हम्म, हम्म।
तो इसलिए जो है इंडस्ट्रीज भी इस तरह का स्विच ओवर हो जाएंगे, काफ़ी हद तक हम लोगों को स्वच्छ हवा मिलने की उम्मीद है आने।
आपने स्वच्छ हवा के बारे में बातें की और <clears throat> हमारे जीवन के लिए स्वच्छ वायु बहुत ज़रूरी, क्योंकि सांसों पर ही हमारा जो ये जीवन है वो चलता है।
अ, क्या स्थिति है हमारे प्रांत की अगर बात करूं तो, क्योंकि हम वायु के बारे में जिक्र कर रहे हैं।
वायु प्रदूषण में हम लोग का इसका वायु प्रदूषण का भी मानक एक अधिसूचित किया हुआ है पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा।
जी। सर।
उस अनु, उसके उस मानक के अनुरूप हम लोग सभी प्रकार का मानक को हम लोग मीट करते हैं। जो गैसियस पोल्यूटेंट्स होते हैं S O two, N O two, SOx, NOx जो उसका व्हीकल से जो आते हैं वो फुलफिल हो जाती है वो उसका।
जी।
लेकिन एक पैरामीटर जिस पे हम लोग बिहार में उसको अभी मानक पूरा नहीं कर पाते वो है डस्ट पोल्यूशन।
हम्म।
उसको हम लोग टेक्निकल पार्लेंस में पर्टिकुलेट मैटर कहते हैं, कुछ देशों में उसको एरोसॉल्स कहा जाता है।
अच्छा।
उसको दो तरह का अभी मानक तय किया हुआ है उसके लिए, P M two point five, P M ten.
जी।
P M ten और टेन एंड टू पॉइंट फाइव मतलब उसका माइक्रॉन साइज है, माइक्रोग्राम्स पर मीटर क्यूब करके उसका होते हैं मैम।
हम्म। जी जी।
और उसमें करीब करीब उसका हम लोग का सोलह पैरामीटर्स का जांच करने के लिए हम लोग continuous ambient air quality monitoring stations हम लोग करीब तीन साल पहले मात्र तीन था, अब हो के चौबीस और बाद में एक साल बाद उसके एक साल बाद हम लोग उसको ग्यारह के संख्या में बढ़ाया गया था। अब एक साल पूर्व में हम लोग चौबीस और बढ़ा दिए। कुल मिला के अभी हम लोगों का पैंतीस स्टेशन अभी तेईस जिलों में कार्यरत है। ये ऑटोमेटिक स्टेशन है, रियल टाइम है, पब्लिक डोमेन में भी रहते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म।
वो उसका एवरी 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 हार उसका डेटा चेंज होती ही रहती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
उसको कंटिन्यूसली मैनिंग करते हैं, कैलिब्रेशन होती है, सीपीसीबी सर्वर से भी होते हैं और एसपीसीबी सर्वर से भी होते हैं।
और अगर मैं ये जो डस्ट पार्टिकल्स हैं इनको रोकने के लिए क्या कोई एक्शन प्लान भी पर भी आप काम कर रहे हैं ताकि कमी आए?
हाँ जी मैम, बिहार में जो एम्बिएंट एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को जो मानक को फुलफिल नहीं करते हैं उसको शहर को हम लोग नॉन अटेनमेंट सिटी कहते हैं।
जी। अच्छा।
क्योंकि शुरू में तीन ही शहर में हम लोग का मॉनिटरिंग स्टेशन था, इसलिए उसके रीडिंग के अनुसार भारत सरकार ने उसको नॉन अटेनमेंट सिटी कहा गया था।
हम्म।
पटना, मुजफ्फरपुर, गया, तीनों का बड़े बड़े शहर है बिहार के।
अच्छा, जो बड़े शहर हैं हमारे यहाँ। हम्म।
उसके लिए city specific clean air action plan हम लोगों ने तैयार किया था।
जी जी जी।
जब ये मॉनिटरिंग स्टेशन पूरा स्टेट भर का हम लोग अभी लगाना शुरू किया था, उसका रीडिंग के द्वारा हम लोग को पता चल रहे हैं ये पूरा एंटायर स्टेट में ये पर्टिकुलेट मैटर का पोल्यूशन पूरा है।
अच्छा।
तो उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग स्टेट लेवल एक्शन प्लान भी तैयार करके उसको अनुमोदन के लिए वो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को भेज दिया था।
अच्छा।
उसका अप्रूवल भी हम लोग को मिल गया है, जिसके तहत ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान एक इमरजेंसी रिस्पांस एक सिस्टम होती है, उसका भी तैयार करके बिहार सरकार का अनुमोदन लेके सभी जिलों को हम लोगों ने सर्कुलेट किया है और उसको मॉनिटर भी की जाती है।
हम्म। जी। जी जी।
इसको स्टेट लेवल पे मॉनिटर करने के लिए चीफ सेक्रेटरी सर के अध्यक्षता में स्टीयरिंग कमेटी है और प्रिंसिपल सेक्रेटरी एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट के अध्यक्षता में एक एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग कमेटी है।
हम्म।
डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल इम्प्लीमेंटेशन कमेटी है जो संबंधित जिला पदाधिकारी की अध्यक्षता में होती है।
हम्म, हम्म।
इसको समय समय पर की जाती है वो मॉनिटरिंग।
इसके अलावे पटना जैसे मिलियन प्लस सिटी है, उसके लिए पंद्रहवां वित्त आयोग का एक अनुदान मिलती है, वो उसका पटना म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को डायरेक्ट मिलती है, जिसके उसको मॉनिटरिंग करने के लिए state level monitoring and implementation committee जो सचिव पर्यावरण विभाग के अध्यक्षता में होती है मैम।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
इस तरह का सिस्टम है।
तो यानी आपने देखा है कि समस्या कहाँ है और उस पर रोकथाम करने के लिए कई स्तरों पर मैं देख रही हूँ काम किया जा रहा है। और अब बात करूँगी मैं आपसे ध्वनि प्रदूषण की, क्योंकि जब आप सड़कों पर आते हैं तो कई दफ़ा ये ध्वनि प्रदूषण कई बीमारियों को लेकर के भी आता है हमारे पास, एक सौगात के तौर पर कह लीजिए, हमारी अ, अप, अपने कामों का खामियाजा कह लीजिए। तो ध्वनि प्रदूषण पर क्या नज़र है आपकी?
मैम, सरकार द्वारा एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के तहत नॉइज़ पोल्यूशन रेगुलेशन रूल्स 2000 का अधिसूचित किया गया है।
जी।
उसको अभी उसको संशोधन का भी प्रक्रिया चल रही है भारत सरकार द्वारा।
हम्म।
ये नॉइज़ पोल्यूशन रेगुलेशन रूल्स के तहत एक डेसिबल लेवल रेजिडेंशियल एरिया और दिन में रात में और कमर्शियल इंडस्ट्रियल एरिया में दिन में रात में ये सब प्रिस्क्राइब किया हुआ रहता है, अधिसूचित है।
अच्छा। हम्म।
उस मानक से ऊपर जाने पर उस पर कार्रवाई करने के लिए विहित प्राधिकार प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटी अधिसूचित है।
हम्म।
उस विहित प्राधिकार में सदस्य सचिव भी है, अध्यक्ष राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद है, संबंधित जिला पदाधिकारी है और superintendent of police, ADM, SDM, SDO, ये सब लोग भी उसमें शामिल है।
अच्छा सर। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
जब कभी कोई उसके लिए हम लोग कंप्लेंट का एक ऑनलाइन पोर्टल हम लोग विकसित किया है, अपना वेबसाइट में सभी पब्लिक के लिए उपलब्ध रहते हैं।
जी, जी।
उसका व्हाट्सअप नंबर भी है, लैंडलाइन नंबर भी समय समय पर हम लोग न्यूज़पेपर में देते हैं और उसमें कहाँ कहाँ नॉइज़ पोल्यूशन होते हैं, उसका कंप्लेंट कहाँ किनको करना है, ये सब गाइडेंस हम लोग टाइम टू टाइम वो करते हैं।
जी।
इस पब्लिक ग्रीवेंस रिड्रेसल पोर्टल में कोई भी ऑनलाइन आता हो या ऑफलाइन आता तो उसको स्कैन करके ऑनलाइन में देके उसको यूनिक नंबर से उसको असाइन करके फॉलो अप की जाती है।
हम्म।
जिस डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है उस डीएम को भेजी जाती है और उसको फॉलो अप एक्शन कार्रवाई होने के बाद संबंधित कंप्लेनेंट को हम लोग अवगत कराते हैं।
अच्छा, अच्छा। हम्म। जी, यानी बाकायदा अगर कोई पब्लिक भी चाहे तो वो आप तक कंप्लेन पहुंचा सकता है। अगर किसी तरह का कि प्रदूषण की जानकारी उसे होती है तो अब आपका ये पोर्टल उस पर काम कर रहा है।
बिल्कुल। जी।
दर्शकों, फिलहाल रुकेंगे एक छोटे से अंतराल के लिए, बने रहिएगा हमारे साथ, जल्द लौटते हैं। आपको बता दूं कि आज हम बात कर रहे हैं बिहार पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के member secretary Shri S Chandrashekhar sir के साथ।
अगर मैं बात करूँ पर्यावरण के प्रति तो हमारी सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी ये बनती है कि जो भी हम विकास करें, हम विकास कार्य को रोक नहीं सकते हैं सर, पर जो भी हम विकास के कार्य कर रहे हैं वहाँ ज़रूर ये सोचें कि जो हम कर रहे हैं क्या वो सही है। हमारी जो ये प्रक्रिया है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की होनी चाहिए। इसके तहत आप ये काम करते हैं कि आप किसी भी नए कार्यक्रम के लिए, अगर वो इंडस्ट्री है या कोई नया काम हो रहा है, तो वहाँ आप एनवायरनमेंट क्लियरेंस सर्टिफिकेट की ज़रूरत उन्हें पड़, पड़ती है, ये देखने के लिए कि क्या ये एनवायरनमेंट के लिए सही है ये कार्य, क्या प्रक्रिया है सर इसकी, क्या काम करते हैं इसमें?
पड़ती। जी यस मैम, वो Bihar state pollution control board हम लोग कंसेंट स्थापनार्थ सहमति और संचालनार्थ सहमति, जिसको C C T consent to establish, consent to operate देते हैं।
हम्म। अच्छा।
लेकिन एनवायरमेंटल क्लियरेंस का एक अलग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अथॉरिटी हर स्टेट में क्रिएट किया हुआ है।
जी।
ये एनवायरमेंटल एक एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट नोटिफिकेशन है, 2006 में अधिसूचित किया है भारत सरकार द्वारा।
हम्म।
यह है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के तहत एक लीगल एक नोटिफिकेशन है, जिसके तहत हर एक स्टेट में state level environmental impact assessment authority created है।
जी। hmm.
यहाँ भी वैसे एक क्रिएटेड।
अच्छा।
उस अथॉरिटी को टेक्निकल सपोर्ट देने के लिए एक सब कमेटी है, उसका नाम है state level expert appraisal committee.
जी जी। हम्म।
उस कमेटी का मैं मेंबर सेक्रेटरी हूँ, जिसका पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का मेंबर सेक्रेटरी का रोल अलग है और वहाँ का रोल अलग है, एंटायरली अलग है।
अच्छा सर। हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी।
उस state level environmental impact assessment authority मुख्यतः ये देखती है, एक ऑनलाइन पोर्टल में जो कोई इंडस्ट्री को उनको लेने होते हैं, इस तरह का इंडस्ट्रीज़ का या एक्टिविटीज़ का लिस्ट उस नोटिफिकेशन में दिया हुआ है।
जी सर। हम्म। जी।
जो जो इस तरह का हाईली एनवायरमेंटली डैमेजिंग या कुछ डैमेज करने का पोटेंशियल रखता है कोई एक्टिविटी, वो उसका उस लिस्ट में रखा हुआ है। वैसे लोग उसमें अप्लाई करते हैं परिवेश पोर्टल में। उस परिवेश पोर्टल में जैसे एप्लीकेशन मिलते हैं, expert appraisal committee, state level expert appraisal committee को भेजी जाती है।
जी। हम्म।
इसमें एक्सपर्ट्स का वो यहाँ का एकेडमिशियंस एक्सपर्ट्स को रख के उसको उसको रिव्यू की जाती है, अप्रेज की जाती है, टर्म्स ऑफ रेफरेंस देते हैं।
जी। हम्म।
इसमें हमको ये ये रीडिंग आपको वो स्टडी करके आना है। उसमें draft environmental impact assessment report, एक ई ए ए रिपोर्ट कहते हैं, वो रिपोर्ट लेके उसके लिए थ्री मंथ्स मिनिमम एक सीजन का लेना होता है।
अच्छा।
और ये टोटल प्रक्रिया करीब 270 दिन का लगता है मैम, उतना जल्दी से नहीं हो पाते क्योंकि इसका इम्पैक्ट स्टडी करने होते।
हम्म। हम्म। जी जी जी।
उसको लेके फिर अगेन अप्लाई करने पर उसको एनवायरमेंटल क्लियरेंस का रिकमेंडेशन अनुशंसा करती है state level expert appraisal committee to SEIAA.
अच्छा।
SEIAA three member committee है, हम लोगों का एट मेंबर कमेटी है एस ई ए सी का।
जी जी जी। हम्म।
और अगेन इस रिकमेंडेशन को एस सी सिया में state level expert environmental impact assessment authority अपना स्क्रूटनी करके उसको ओके करके इश्यू करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
इसको कहते हैं Environmental clearance.
जी जी। हम्म।
मुख्यतः तीन तरह का क्लियरेंसेस है, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन से रिलेटेड है, भारत सरकार द्वारा देखती है।
अच्छा सर। जी।
एक तो वन्य प्राणी का क्लियरेंस है, एक तो वन फॉरेस्ट क्लियरेंस और तीसरा है एनवायरनमेंट क्लियरेंस।
हम्म।
ये तीनों इंडिपेंडेंट क्लियरेंस होते हैं।
अच्छा। हम्म।
इस तीनों में से किसी पर्टिकुलर एक्टिविटी का अगर ज़रूरत पड़ती है और उसमें एक भी क्लियरेंस अगर नहीं मिलेंगे तो वो एक्टिविटी नहीं हो पाएँगे।
अच्छा। जी जी।
इस क्लियरेंस को खास करके एनवायरनमेंट क्लियरेंस को लेने के बाद वो वो applicant state pollution control board में फॉर कंसर्न टू एस्टैब्लिश का अप्लाई करते हैं।
हम्म।
तो उस समय हम लोग उसको एक साइट विजिट करके फिर उसको हम लोग देते हैं मैम।
अच्छा। जी जी।
इस इसको फॉलो करने से जो विकास और हम लोग का पर्यावरण संरक्षण का जो मुद्दा है वहाँ वो बैलेंस हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। बहुत ज़रूरी है।
किसी भी तरह का कोई कंडीशंस, उसमें कई सारे कंडीशंस लगे रहते हैं, उस कंडीशंस का मॉनिटरिंग भी स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड भी करती है, state level environmental impact assessment authority भी करती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी रैंडम चेकिंग भी की जाती है।
जी।
उसमें किसी कंडीशन का वायलेशन पाए जाने पर उन पर जो है दंडात्मक कार्रवाई करने का प्रावधान है।
हम्म।
उस तरह का हम लोग दंडात्मक कार्रवाई भी किए हैं, कई इंडस्ट्री पर किया हुआ है।
करते हैं आप लोग। जी जी। तो बहुत ज़रूरी है, जैसा कि आपने बताया कि कुछ प्रमुख बिंदुएँ हैं जहाँ कोई भी नई इंडस्ट्री अगर लेकर आ रहा है तो उन्हें स्पष्ट बताना होता है कि अगर वो ये काम शुरू कर रहे हैं तो इससे पर्यावरण को, इससे वन्य जीवन को किसी तरह की क्षति नहीं होने वाली है, तभी उन्हें ये परमिशन दिया जाता है। और ये बहुत ज़रूरी भी है अगर हम विकास की बात करते हैं और साथ ही साथ हम अपना ये स्वच्छ पर्यावरण अपनी आने वाली पीढ़ी को देना चाहते हैं।
बिल्कुल।
आपसे बात करूँगी अवेयरनेस की, बहुत ज़रूरी है। सरकार के पास बहुत सारी योजनाएं हैं, कई सारे बोर्ड्स काम कर रहे हैं, पर जब तक आम जनता का सहयोग आपको नहीं मिलता है तब तक ये योजनाएं सफलीभूत नहीं हो पाती हैं। इसके लिए क्या काम करते हैं आप अवेयरनेस फैलाने के लिए, जन जागरूकता?
जन जागरूकता के लिए बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद में अपना एक जनसंपर्क एक संभाग अलग से रखा हुआ है।
जी। अच्छा सर।
कोई भी हम लोग जैसे कि अभी एनवायरनमेंट क्लियरेंस का बात हो रही थी, इसके लिए हम लोग पब्लिक हियरिंग करते हैं।
हम्म हम्म।
उनको तीस दिन पहले ही उसका draft environmental impact assessment report को ग्राम पंचायत को, जिला परिषद को, जिला पदाधिकारी, वहाँ का बीडीओ, सबको सर्कुलेट की जाती है।
अच्छा। देते हैं।
न्यूज़पेपर में भी देते हैं, अपना वेबसाइट में भी हम लोग डालते हैं, ताकि वो जन जनता को ये जागरूक रहे कि ऐसा एक वहाँ एक कोई क्रियाकलाप।
जी जी। हम्म।
उसी तरह का हम लोग कई प्रकार का हम लोगों का क्रियाकलाप करते हैं मैम जन जागरूकता के लिए। जैसे हम लोग हर ब्लॉक लेवल पर होर्डिंग्स लगाने का काम करते हैं, सोशल मीडिया का भी यूज़ करते हैं, न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट देते हैं, प्लस हम लोग स्ट्रीट प्ले का यूज़ करते हैं।
जी जी। हम्म।
हर तरह का मीडियम हम लोग वो यूज़ करते हैं लोगों को जागरूक करने के लिए।
हम्म।
जैसे विशेष रूप से देखा जाएगा, जैसे होली के टाइम में हम लोगों का वो वो होलिका दहन में टायर ट्यूब जला देते हैं, प्लास्टिक जलाते हैं, उसको लेकर होती है।
जी।
और प्लास्टिक कैरी बैग को नहीं यूज़ करें, सिंगल यूज़ प्लास्टिक का प्रतिबंध लगाया है भारत सरकार, उसको यूज़ ना करें, उसका जागरूक करते हैं।
जी।
हम नदी को, जल स्रोतों को प्रदूषित ना करें, उसके बारे में रहते हैं।
हम्म।
और कोई प्रदूषित औद्योगिक इकाई दिखाई देता है तो उसका सूचना देने के लिए हम लोग phone numbers, public grievance redressal portal के बारे में जानकारी दी जाती है।
जी, जी, जी।
कई तरह का उसमें हम लोगों का ये चलते ही रहता है।
हम्म, हम्म। आप अपने स्तर पर ये कोशिश करते हैं कि हाँ, जी, जी।
प्रशिक्षण कार्यशाला रहती है इंडस्ट्रीज़ वालों को, वो इंडस्ट्रीज़ को ताकि वो उनको अच्छा क्या टेक्नोलॉजी है उसको यूज़ करें, क्लीन टेक्नोलॉजी क्या होती है उसका है।
अच्छा। हम्म। हम्म। यानी इस स्तर पर भी आप लगातार काम करते हैं कि जो आम जनता है वो भी जागरूक हो। इंडस्ट्रीज़ के बारे में भी आपने कहा कि आप ट्रेनिंग्स भी देते हैं, क्या फ़ायदे हैं वो बताते हैं। अगर मैं बात करूँ फ्यूचर प्लानिंग की, कई ऐसे मुद्दे हैं जहाँ अभी भी सोचना ज़रूरी है, क्या फ्यूचर प्लानिंग है, भविष्य की योजनाएँ क्या हैं?
सबसे बड़ा है मैम, भारत सरकार में माननीय प्रधानमंत्री महोदय द्वारा नवंबर 2021 में कॉप 26 ग्लासगो में एक उद्घोषणा किया गया था कि हमारे देश जो है 1970 तक कार्बन न्यूट्रल हो जाएंगे।
हम्म। जी, जी।
तो उससे जो है वो कार्बन का उत्सर्जन को कम करने के लिए वो जो है भारत सरकार काफ़ी कदम उठाए जा रहे हैं मैम।
हम्म।
वो एक एक जो है उसके लिए हम लोग यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के साथ कई सारे think tanks, internationally renowned think tanks के साथ, कई संस्थाओं के साथ, जिसके तहत जो है Confederation of Indian Industries, World Resources Institute India, W R I India, C E W और Research Triangle International, I G B C, Indian Green Building Council, उनके साथ काम करते हैं।
जी। hmm. अच्छा। hmm.
इक्लाई साउथ एशिया, वो सॉलिड वेस्ट पर काम करते हैं।
जी।
मैम इस तरह का कई ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलके climate resilient low carbon development pathway with an this, ये एक तरह का एक स्ट्रैटेजी डॉक्यूमेंट है।
हम्म, हम्म। जी।
2070 तक कैसे हम कार्बन न्यूट्रल बन सकते हैं एज अ स्टेट, उसका एक प्लान एक फ्यूचर के लिए वो बना रहे हैं मैम।
जी, जी। तो ये एक महत्वपूर्ण एरिया।
ये एक क्लाइमेट चेंज के पॉइंट ऑफ व्यू से कार्बन उत्सर्जन को कम करने के उद्देश्य से ये एक, एक महत्वपूर्ण एक योजना है।
जी, जी, जी। काम कर रहे हैं आप।
दूसरा, वायु प्रदूषण को कम करने के लिए जहाँ जहाँ स्रोत है उसमें उत्सर्जन का स्रोत के बारे में पूरा इन्वेंट्री तैयार करके उसका क्लाइमेट वेदर पैरामीटर के साथ जोड़ के उसको बहत्तर घंटे के पहले उसका फोरकास्टिंग कैसे किया जा सकता है।
हम्म। हम्म। तो मैं देख रही हूँ कि जो आप बता रहे हैं, ये जो दो महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में आपने कहा, इस पर काम लगातार चल भी रहा है, ये आपकी फ्यूचर प्लानिंग में भी शामिल है, इस पर आगे कार्य करने की योजना है आपकी।
जी। हाँ जी।
बहुत महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ आज आपने वक्त दिया हमें सर, बहुत बहुत धन्यवाद आज कार्यक्रम में शामिल होने के लिए।
जी। Thank you so much.
बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे सभी दर्शकों के लिए, धन्यवाद आपका।
धन्यवाद। जी, सबको धन्यवाद।
<clears throat> नमस्कार सर। आज हमने बातचीत की पर्यावरण प्रदूषण से जुड़ी हुई जानकारियां ली, हमारे साथ थे IFS officer Shri S Chandrasekharan ji. अगर मैं बात करूं पर्यावरण प्रदूषण की तो ये एक बहुत ही अहम सवाल हम सबके समक्ष, हमें सोचने की ज़रूरत है, काम करने की ज़रूरत है, सरकार की योजनाओं के साथ सहयोग करने की ज़रूरत है। और आपसे कहूँगी कि हमें भी आपके सहयोग की ज़रूरत है, हमें ज़रूर पत्र लिखें, ईमेल भेजें और बताएं कैसा लगता है आपको हमारा ये morning live show Bihar Bihan. और इसके लिए नोट करिए हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम बिहार बिहान, निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड, पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at Gmail dot com. नमस्कार।